हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। तो राजस्थान के topic wise GK test series में आज का हमारा टॉपिक है राजस्थान के प्रमुख खनिज जो है उनसे जुड़े क्वेश्चंस करेंगे और ये इसका पार्ट टू है, एक पार्ट पहले किया था, अगर वो नहीं देखा है तो प्ले लिस्ट में जाना, वहाँ पर आप देखना Rajasthan topic wise GK test में सारे टॉपिक एक साथ मिल जाएंगे और वहीं पर ये टॉपिक भी मिलेगा। इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट पचास क्वेश्चंस कवर करेंगे जो आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, चाहे किसी भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो तो पूरा वीडियो देखना और बताना है कि कितने क्वेश्चंस आपने सही किए हैं। और लास्ट में इसकी पीडीएफ भी लेनी है जो कि आप टेलीग्राम चैनल से ले सकते हैं। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस बटन पर ओके कीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले जो क्लासेज होगी, वीडियोज होंगे, उनकी जानकारी आपको मिलती रहेगी। राइट, तो करें शुरुआत पहले क्वेश्चन से। हमेशा की तरह प्रत्येक क्वेश्चन का ऑप्शन बताना है कमेंट करके कौन सा सही है, और फटाफट एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिए और फिर बता दीजिए पहले का राइट आंसर। सवाई माधोपुर में जो चौथ का बरवाड़ा है ये किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? एक तो ये कि चौथ का बरवाड़ा कहाँ पर है? सवाई माधोपुर में, और सीसा जस्ता की खान के लिए प्रसिद्ध है। राइट आंसर आपका एक नंबर डी है, इसका सही आंसर हो जाएगा। दूसरा आपका है कि हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड है और भारत की सार्वजनिक क्षेत्र की कौन सी तांबा उत्पादक कंपनी मानी जाती है? ठीक है, हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड, और ये सार्वजनिक क्षेत्र की एकमात्र तांबा उत्पादक कंपनी है, एकमात्र तांबा उत्पादक कंपनी है भारत की। डी आपका राइट आंसर। तीन है कि राजस्थान में मैग्नेटाइट किस्म का लोहा जो है वो कहाँ से मिलता है? और मैग्नेटाइट नाम किस्म का लोहा जो प्राप्त होता है ये होता है भीलवाड़ा से। कहाँ से? भीलवाड़ा से। सी आपका राइट आंसर। चार आपका है कि एल्यूमिनियम का जो सबसे उपयुक्त अयस्क है वो कौन सा है? एल्यूमिनियम का सबसे महत्वपूर्ण अयस्क है वो आपका बॉक्साइड है, यानी राइट आंसर आपका बी इसका सही आंसर। पांच नंबर है कि राज्य में यानी राजस्थान में सात रंगों वाला मार्बल है वो कहाँ पर मिलता है? और सात रंगों वाला मार्बल है वो खादरा गांव में मिलता है कि खादरा गांव जो है पाली जिले में है, तो पाली से एक नंबर आपका राइट आंसर। छह नंबर है कि राज्य में एकमात्र मैंगनीज उत्पादक जिला कौन सा है? यानी मैंगनीज खनिज का उत्पादन सर्वाधिक कहाँ से होता है? उदयपुर बांसवाड़ा से होता है, तो बांसवाड़ा हो जाएगा राइट आंसर आपका। ठीक है, बांसवाड़ा यानी बी आपका राइट आंसर। थोड़ा सा उदय उदयपुर से भी होता है, तो एक बार छोड़ दीजिए, राइट आंसर आपका सी इसका सही आंसर। सात है कि राजस्थान में सबसे पहले उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में पेट्रोलियम के भंडार है वो कहाँ से मिले थे? उन्नीस सौ चौरासी में पेट्रोलियम के भंडार मिले थे, ये बागेवाला से मिले थे, बागेवाला बीकानेर, यहीं से शुरुआत होती है। डी आपका राइट आंसर। आठ नंबर आपका है कि धौलपुर जिले के किस गांव में निजी क्षेत्र में विद्युत परियोजना की स्थापना की गई है? तो धौलपुर जिले का कौन सा गांव है जहां पर निजी क्षेत्र में विद्युत परियोजना की शुरुआत हुई है? ये सूरजपुरा में हुई है, और सूरजपुरा गांव याद रखना ये धौलपुर जिले में है। नौ नंबर है कि राजस्थान में निम्नलिखित में से किस खनिज की संभावनाएं सबसे ज़्यादा है? और खनिज तेल की और गैस की संभावना सबसे ज़्यादा है, एक नंबर आपका राइट आंसर। दस है कि फिल्म उद्योग और चिकित्सा क्षेत्र में काम आने वाला प्लास्टर ऑफ पेरिस किससे बनाया जाता है? प्लास्टर ऑफ पेरिस जो बनाए जाते हैं जिप्सम से बनता है, बी आपका राइट आंसर।
ग्यारह कि राजस्थान में कच्चा पन्ना मुख्यतः कहाँ से आयात होता है? और कच्चे पन्ने का आयात होता है वो ब्राजील से होता है, यानी डी आपका राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर बारह है कि फेल्सपार की राजस्थान में कौन सी प्रमुख खान है? फेल्सपार की मुख्य खान जो है ये करारा है, करारा है भीनमाल में। राइट आंसर बी हो जाएगा आपका सही आंसर। चलिए और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजस्थान में पन्ने की अंतर्राष्ट्रीय मंडी बतानी है और राजस्थान में पन्ने की अंतर्राष्ट्रीय मंडी है वो जयपुर में है, एक नंबर आपका राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर चौदह है कि कृष्ण क्रांति किससे संबंधित है? कृष्ण क्रांति जो है ये पेट्रोलियम उत्पादन से संबंधित है, डी आपका राइट आंसर। पंद्रह है कि कमली ताल गैस प्राप्ति स्थान है कौन से जिले में है? और कमली ताल गैस प्राप्ति स्थान जो है ये जैसलमेर का है, जैसलमेर जिले में, डी आपका राइट आंसर। सोलह नंबर है कि इनमें से कौन सा जोड़ा है आपका गलत है? तो पहला ही गलत है, वर्मिक्यूलाइट का आंसर बीकानेर ये गलत है, बाकी तो सारे आपके तीनों सही हैं, तो एक नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा। सत्रह है कि राजस्थान राज्य खनिज विकास निगम का मुख्यालय का मुख्य काम क्या है? राज्य खनिज विकास निगम का मुख्य कार्य क्या होता है कि वो खनिजों का दोहन से रिलेटेड, तो राइट आंसर आपका एक नंबर इसका सही आंसर हो जाएगा। अठारह है कि लगतला मेहसाना प्राकृतिक गैस पाइपलाइन बिछाने से संबंधित कंपनी कौन सी है? ठीक है, और ये काम है फोक्स एनर्जी लिमिटेड जो है उसका काम है, बी आपका राइट आंसर। उन्नीस है कि गोटारू स्थान जब प्राकृतिक गैस है वो किस जिले में स्थित है? गोटारू ये स्थान जो है ये आपका जैसलमेर जिले में, डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बीस है कि राज्य में यूरेनियम के भंडार है वो कौन कौन से जिले से मिले हैं? यूरेनियम के भंडार मिले हैं उदयपुर और डूंगरपुर से, यानी एक नंबर आपका राइट आंसर। इक्कीस नंबर है कि राजस्थान के किस जिले में मार्च 2005 में दो करोड़ पाँच लाख टन स्वर्ण अयस्क के भंडार मिले थे? और ये मिले थे बांसवाड़ा जिले से, सी आपका राइट आंसर। बाईस है कि सीसा जस्ता क्षेत्र से संबंधित असत्य कथन की पहचान करनी है कि गलत कौन सा है। राजपुरा दरीबा क्षेत्र अजमेर में पहला ही गलत हो गया, ये अजमेर में नहीं है, पहला ही गलत है, बाकी तो सारे सही, तो राइट आंसर आपका एक नंबर इसका सही आंसर। तेईस है कि राजस्थान राज्य खनिज विकास निगम लिमिटेड के द्वारा संचालित जिप्सम उत्पादन की सबसे बड़ी खान बतानी है। जिप्सम उत्पादन की सबसे बड़ी खान है बरसिंहसर, बी आपका राइट आंसर। चौबीस है कि देश की चांदी का राजस्थान की खानों से कितना प्रतिशत प्राप्त होता है? और राजस्थान से लगभग नब्बे प्रतिशत प्राप्त होता है, नब्बे प्रतिशत, बी आपका राइट आंसर। पच्चीस है कि तांबे के अकुत भंडार वाली बन्नी वालों की ढाणी जो है ये कहाँ पर है? तांबे के भंडार से बन्नों वाले की ढाणी जो है ये कोटा जिले में, एक नंबर आपका राइट आंसर। छब्बीस है कि राज्य में जेम स्टोन औद्योगिक पार्क स्थापित कहाँ पर किया गया है? जेम स्टोन औद्योगिक पार्क की स्थापना हुई है जयपुर जिले में, बी आपका राइट आंसर। सत्ताईस है कि निम्न में से किस खनिज पदार्थ पर, पर अग्नि का प्रभाव है वो नहीं पड़ता? कौन सा खनिज है जिस पर अग्नि का प्रभाव नहीं पड़ता? तो वर्मिक्यूलाइट है, इसका नहीं पड़ता, तो राइट आंसर आपका सी हो जाएगा सही आंसर।
अट्ठाईस है कि गाट मांगलोद जो कि जिप्सम के भंडार और खदानों के लिए प्रसिद्ध है, ये कौन सी जिले में है? गांठ मांगलोद जो है ये नागौर जिले में है, एक नंबर आपका राइट आंसर। ट्वेंटी नाइन है कि भारत में कुल जिप्सम उत्पादन का लगभग राजस्थान से कितना होता है? टोटल जिप्सम का राजस्थान से चौरानवे प्रतिशत होता है, नाइन्टी फोर परसेंट, सी आपका राइट आंसर। तीस है कि देश की सबसे लंबी तेल पाइपलाइन कौन सी है? और सबसे इनमें सबसे लंबी जो है ये है Mudanda Bathinda pipeline, right answer आपका डी इसका सही आंसर। चलिए, खेतरी कॉपर कॉम्प्लेक्स के अधीन कौन सी परियोजना है? खेतरी कॉपर कॉम्प्लेक्स के अधीन जो है ये तीनों ही योजनाएं जो है उसी से रिलेटेड है, तो डी आपका राइट आंसर। बत्तीस है कि चीनी मिट्टी की धुलाई का कारखाना कहाँ पर है? चीनी मिट्टी की धुलाई का कारखाना जो है ये नीमका थाना में, नीमका थाना सीकर में, एक नंबर राइट आंसर। तैंतीस कि भारत की राजस्थान में वुल्फेम की सबसे बड़ी खान कहाँ पर है? और इसकी सबसे बड़ी खान है वो है नागौर जिले में, राइट आंसर आपका हो जाएगा सी इसका सही आंसर। चलिए चौंतीस नंबर की राज्य में स्टील के बर्तन है वो कहाँ पर बनाए जाते हैं? स्टील के बर्तनों के लिए किशनगढ़ प्रसिद्ध है, किशनगढ़ एक नंबर आपका राइट आंसर। पैंतीस नंबर, हरी अग्नि या संस्कृत में मरकत, अंग्रेजी में एमरोल्ड के नाम से किस खनिज को जाना जाता है? और ये कहते हैं पन्ना को कहा जाता है, एक नंबर आपका राइट आंसर। छत्तीस नंबर कि राज्य में सैंडस्टोन पत्थर है वो कहाँ पाया जाता है? ये पाया जाता है बूंदी, जोधपुर, चित्तौड़गढ़ में, कोटा, बूंदी, तीनों ही सही हैं, तो डी आपका राइट आंसर, उपयुक्त सभी हो जाएगा इसके लिए सही आंसर। सैंतीस है कि संगमरमर की देश की सबसे बड़ी मंडी कौन सी है? और सबसे बड़ी मंडी है किशनगढ़ की, बी आपका राइट आंसर। अड़तीस आपका है कि राज्य की खनिज नीति के विषय में कौन सा कथन जो है वो सही है? और खनिज नीति के बारे में चारों ही कथन सही है, इसमें चारों ही कथन सही है, तो डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। उनचालीस है कि देश में सिलिका रेत के उत्पादन में राजस्थान का स्थान कौन सा है? और सिलिका उत्पादन के मामले में तीसरे स्थान पर है राजस्थान, बी आपका राइट आंसर। चालीस नंबर, राज्य में यूरेनियम है वो कहाँ से प्राप्त किया जाता है? और यूरेनियम होता है उमरा से, उमरा जो कि उदयपुर में है, सी आपका राइट आंसर। इकतालीस नंबर कि राजस्थान में पाए जाने वाले खनिज जैसे जिप्सम, रॉक फास्फेट, पाइराइट, इनके निर्माण में आवश्यक क्या है, जरूरी क्या है? तो रासायनिक उर्वरक की आवश्यकता है, तो डी आपका राइट आंसर। बयालीस है कि रामपुरा आगूचा जो है ये कहाँ पर है? रामपुरा आगूचा जो है भीलवाड़ा जिले में है, बी आपका राइट आंसर। तिरालीस है कि राजस्थान की हस्तशिल्प वस्तुओं को राजस्थान लघु उद्योग निगम किस ब्रांड के नाम से विपणन करता है? और ये राजस्थली के नाम से है उनका विपणन किया जाता है, बी आपका राइट आंसर।
चौवालीस नंबर कि निम्न में से किस क्षेत्र को भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण विभाग के द्वारा भूवैज्ञानिक पार्क के रूप में सुरक्षित और संरक्षित किया गया है? और ये किया गया है दरीबा राजपुरा बामणिया कला क्षेत्र के नाम से। डी आपका राइट आंसर। पैंतालीस है कि बरसिंगसर नामक स्थान जहां कोयले पर आधारित परियोजना स्थापित की गई है कौन से जिले में है? बरसिंगसर जो है ये बीकानेर जिले में है, तो राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। छियालीस है कि जैसलमेर जिले में प्राकृतिक गैस का वाणिज्य उत्पादन हो रहा है, ठीक है, कौन कौन से क्षेत्रों में? जैसलमेर जिले में तो डाडेवाला में भी है, मनियारा टीबा में भी है और तनोट क्षेत्र में, यानी तीनों ही क्षेत्र में है, तो उपरोक्त सभी आपका राइट आंसर। सैंतालीस है कि चूना पत्थर है वो किस प्रकार की चट्टानों में पाया जाता है? और ये अवसादी शैल में, बी आपका राइट आंसर। अड़तालीस नंबर कि देश के भूगर्भ में अब तक मिले सबसे बड़े गैस भंडार के रूप में पुष्टि कहाँ पर हुई है? और ये जैसलमेर का जो सागड़ बलक क्षेत्र है वहां पर, तो राइट आंसर डी हो जाएगा। चलिए, मांडो की पाल जो है ये किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? और ये फ्लोस्पार्स के लिए, फ्लोस्पर के लिए, सी आपका राइट आंसर। पचास नंबर कि दिसंबर 2000 से कोलबेड मीथेन परियोजना किस बेसिन में संचालित की जा रही है? और ये परियोजना संचालित हो रही है बाड़मेर सांचौर बेसिन में, सी आपका राइट आंसर। चलिए ये था इसका पार्ट टू। टोटल पचास क्वेश्चन कितने आपने सही किए हैं, और किसी भी क्वेश्चन को लेकर अगर कोई डाउट है तो कमेंट करके बता देना, और लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। बाकी के टेस्ट नहीं देखें तो प्ले लिस्ट में जाके देख लेना, सारे टेस्ट एक साथ मिल जाएंगे। और सबकी पीडीएफ अगर आपको लेनी है तो आप टेलीग्राम चैनल से ले सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक है वो वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है, या फिर सर्च कर लेना Prahlad Saran सर के नाम से। ओके गाइस, तो मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों के साथ। Thank you.